नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। म्यांमार में एक फरवरी को हुए सैन्य तख्तापलट के बाद नागरिकों का संघर्ष जारी है। सेना अपने स्टैंड से टस से मस होने को तैयार नहीं है, बेशक दुनिया विरोध करे। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार सैन्य तख्तापलट के बाद अब तक करीब 800 लोग मारे जा चुके हैं, जबकि हजारों लोग घायल हुए हैं। ऐसे में कई हथियारबंद विद्रोही गुट सेना पर हमला करने लगे हैं। इस बीच म्यांमार की 32 वर्षीय beauty queen miss Myanmar Tar Tet Tet ने भी सेना के खिलाफ बंदूक उठा ली है। दरअसल तेत ने सोशल मीडिया पर अपनी एक तस्वीर साझा करते हुए सेना के खिलाफ बगावती बयान दिया है। उन्होंने assault Rifle के साथ अपनी कुछ तस्वीरें पोस्ट की है और फिर लिखा है, क्रांति सेब की तरह नहीं होती जो तैयार होने के बाद गिर जाता है। हमें लड़ना होगा और निश्चित रूप से जीतना होगा। उन्होंने आगे लिखा, एक बार फिर लड़ने का समय वापस आ गया है। चाहे आप एक हथियार, कलम, कीबोर्ड रखें या लोकतंत्र समर्थक आंदोलन के लिए पैसे दान करें, हर किसी को सफल होने की कोशिश करते रहना चाहिए। मैं संघर्ष जारी रखूंगी, मैं अपना जीवन भी बलिदान करने के लिए तैयार हूं। तेत फिलहाल लोगों को जिम्नास्टिक की ट्रेनिंग देती हैं। उनके सोशल मीडिया पोस्ट के बाद माना जा रहा है कि अब सेना के खिलाफ जंग में काफ़ी लोग उनके समूह से जुड़ सकते हैं। तेत ने आठ साल पहले ब्यूटी कंटेस्ट के दौरान भी सेना के कथित अत्याचारों पर भाषण दिया था, जिसके बाद पूरी दुनिया का ध्यान म्यांमार के खराब हालातों की ओर गया था। 2013 में Miss Grand International beauty pageant में तेत ने म्यांमार का प्रतिनिधित्व किया था। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पे aung san suu kyi की तस्वीर लगा रखी है और वो कोट जिसमें लिखा है, the only real prison is fear and the only real freedom is freedom from fear. तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि aung san suu kyi उनकी आदर्श हैं, उनको वो फॉलो करती हैं। उन्हीं के कोड को फॉलो करते हुए अब वो संघर्ष के लिए आगे आई हैं। और जिस तरीके से ट्विटर पे उन्होंने assault Rifle के साथ अपनी तस्वीर साझा की है, उसमें बहुत कुछ संदेश छिपा हुआ है कि सिर्फ वो जिम्नास्ट, मिस म्यांमार या ब्यूटी क्वीन ही नहीं है, अंदर से जज्बा है अन्याय और अत्याचार के खिलाफ लड़ने का, लोकतंत्र लोकतांत्रिक अधिकारों की रक्षा करने का। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.